गुद मॉर्निंग बच्चो आज हम रौ के बाद जो वर्णाता है लौ को सीखेंगे ये क्या है ये लौ है ये लौ है आज का डेट लिखेंगे और देखिए लौ से क्या क्या चित्र और उनके नाम है लौ से लट्टू लौ से लड़का लौ से लंगूर क्या क्या चित्र है लौ से लट्टू लौ से लड़का लौ से लंगूर अब हम यहां पे जो लट्टू दिया है बिना रंग के यहां हम रंग भड़ेंगे और नीचे दी हुई लौ को ट्रेस करके लिखेंगे यह लौ है लौ से लट्टू लौ से लड़का लौ से लंगूर मैं फिर से पढ़के सुनाती हूँ लौ से लट्टू लौ से लड़का लौ से लंगूर आये अब हम अपनी वर्क बूप में देखते हैं लौ को हम कैसे लिखकर प्रैक्टिस करेंगे हमारी वर्क बूप पेस नंबर 44 में लौ से लड़का है यह लड़का है मतलब बॉय आज का डेट लिखेंगे और देखिए लौ को हम कैसे प्रैक्टिस करके लिखेंगे स्टेंडिंग लाइन कर्ब लाइन फिर से कर्ब लाइन यह हो गया आपका लौ आप लोग अपनी वर्क बूप में लौ को खुब अच्छे से प्रैक्टिस करो आज वर्क बूप में करेंगे कल हम नी कॉपी में करेंगे यह लौ है तो चलिए आप लोग आज अपना बूप और वर्क बूप निकालके लौ को पढ़िए और लौ को कैसे हम लिख कर प्रैक्टिस करेंगे यह करके पूरा कीजिए कल हम लौ से लट्टू, लौ से लड़का, लौ से लंगूर को फिर से पढ़कर अपनी कॉपी में इसको लिख कर प्रैक्टिस करेंगे अब करेंगे